सजना जी मैंनो छट के नी जाना कदी जूटे वादे सही दिल से नी भाना कदी अलंबी राते सही ख्वाप तो दिखाना कदी मैं हूँ तारा तेरा चान बन जाना कदी परदे से तेनो जरा जिसन का सोफ नहीं दिल सी वाने तेनो बेवफ़ा का रोग नहीं नमस्ते दोस्तों मैं हूँ भी स्वाथियो और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल भी स्वाथि ब्लॉग में दोस्तों जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि दुर्गापुजे की जो पंडाल होती है वो यहां पे बनना शुरू हो गया है इस समय यहां हर किसी के घर में दुर्गापुजा की तैयारी शुरू होती है दूसरी जगापर जैसे नवरात्री की तैयारी होती है वैसे ही वेस्ट पिंगॉल में दुर्गापुजा की तैयारी होती है हर किसी के घर में तो मेरे घर में कुछ भी तैयारी अभी तक शुरू नहीं हुई है जो मैं अभी शुरू कर रही हूँ क्या-क्या तैयारी कर रही हूँ आप लोग रहना मेरे साथ तैयारी में सबसे पहले कबर में जो पुराने कपड़े पड़े हुए होते हैं उन्हें धूप में दे दूँगे तो सबसे पहले सर में तेल लगा रही हूँ ताकि दिमाग एकड़े शांत रहे एक ही दिन में घर के सारे फैमिली मिंबर्स के कपड़े अगर धुप में देने गई तो संभाल नहीं पाऊंगी इसलिए आज सोचा है स्ट्रिप बेटी कही कपड़े दूंगी आज बाहर धूब भी थी बड़ी गजब पूरे घर में जितने भी सारे पर्दे हैं सब धोना पड़ेगा इसलिए एक एक करके सबी पर्दे नीचे उतार रही हूं मा को काम करता देख मेरे बेटा भी मेरे साथ हाथ बटाने लगा पूरे घर के पर्दे उतारने में मैं तो थट गई थोड़ा सा पानी पीती हूं और फिर थोड़ा सा रेस्ट करते हूं तो खाना पकाना भी बाकी है तो इस वक्त खाना पकाना जरूरी है तो खाना पका लेती हूं उसके बाद फिर बाकी के काम करोंगी मेरे हजबन ने भी आफिस के लिए निकलेंगे इसलिए उन्हें फल कात के दे रही हूं अपकाने के लिए उने साम जाए जब जूट जाए जाए रब जब हो वह यह जशा सजना जी तेरे बिना जी आ लागे ना हम रख से मांगे तुझे और कुछ मांगे ना लखीर साथ मांगे गेरो का रंग भावे ना अपना भी पेट पुझा करना ज़रूरी है और ये भिंडी की सबजी लगभर तैयार है ये है सरसो भिंडी अब मैं बनाओंगी लॉकी की सबजी इसलिए लॉकी काट रही हूं लॉकी और दाल से बने ये रेसिपी भी बहुत अच्छी है अगर आपको ये रेसिपी चाहिए तो मुझे कॉमेंस में जरूर लिखिएगा घर के काम करते करते आज और ज्यादा इक्स्ट्र काम नहीं हो पाए तो मैंने सोचा शाम को चाए पीने के बाद बाकी काम करूंगी तो यहां मैं अपनी चाए पी रही हूँ इसके बाद जितने भी कप्रे धूप में सुखाय थे उन्हें फिर से अलमीरा में एरेंज करके रखूंगी सब कप्रे इखटे धूप से लाके ऐसे भी रख दिये थे तो आज इसी तरह काम और काम के बीच दुर्गापुजे के जो तयारी है वो शुरू हो गई है आगे भी जारी रहेगी मेरी दुर्गापुजा की तयारी तो आप लोग वीडियो में जरूर बने रहेगा दोस्तों तो वीडियो पर संदाया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा मिनेंगे फिस से नए एक वीडियो में ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया